आदमी मन में आता है कि भाई umpire बनता कैसे?
कोई भी umpire बन सकता है क्या? आपको थोड़े एजुकेशन लेवल ठीक हो आपका, नहीं तो किताब पढ़ के तो बहुत घूम रहे हैं।
टेस्ट मैचेस में अंपायरिंग तो काफ़ी बोरिंग होती होगी ना कि यार पूरे दिन बैठना है। अब राहुल द्रविड़ जैसा कोई बैट्समैन है, शोएब अख्तर आ रहा है डेढ़ सौ की स्पीड से वो टक कर दे रहा है।
हाँ। अंपायरिंग की एक अलग वो है, आप उसको जैसे जैसे अंपायरिंग करते हो पॉलिश होता जाता है।
सबसे पहला सवाल तो आदमी के मन में आता है कि भाई umpire बनता कैसे?
क्या होता है कि जितने भी खिलाड़ी हैं ना, वो ही धीरे धीरे umpire, देखो कोई umpire बनने नहीं आता। umpire का तो आप खुद भी सोचो, कोई umpire के लिए थोड़ी तैयारी करेगा कि आज मैं umpire बनूंगा लाइफ में।
हम्म
जो लोग खेलते हैं उन्हीं में किसी का किसी किसी का इंटरेस्ट बन जाता है। आदमी थोड़ा टफ होना चाहिए और स्किल होनी चाहिए अंपायरिंग की, गेम की समझ होनी चाहिए, नहीं तो किताब पढ़ के तो बहुत घूम रहे हैं। अंपायरिंग की एक अलग वो है, आप उसको जैसे जैसे अंपायरिंग करते हो पॉलिश होता जाता है।
हम्म।
कोई भी umpire बन सकता है क्या? आपको थोड़े एजुकेशन लेवल ठीक हो आपका, क्रिकेट की अंडरस्टैंडिंग अच्छी हो और खेल भी आपको अच्छा लगना चाहिए, क्योंकि थोड़ा सा बोरिंग है, मतलब लोनली वाला काम है, आप अकेले ही होते हो, प्लेयर तो बहुत सारे होते हैं, बात करते रहते हैं, umpire जनरली अकेले ही घूमते रहते हैं और
मतलब हम अपनी टीम से डिस्कस कर रहे थे कि चलो टी ट्वेंटी में तो चलो फिर भी मौज कटती रहती, कुछ ना कुछ हैपनिंग है।
हाँ।
टेस्ट मैच में umpire को धूप में खड़ा कर दिया गया, पूरे दिन खड़े रहना है।
मेरे से बहुत सारे लोग पूछते हैं धूप में कैसे खड़े होते हैं। मैं सच बताऊं, धूप में खड़ा हूँ तो याद भी नहीं आता। जो बाकी जो प्रेशर है ना, वो है मुश्किल काम। धूप में खड़ा होना तो हम जब छोटे थे, मेरे ध्यान है छब्बीस जनवरी देखने जाते थे, मैंने कहा ये राष्ट्रपति जी कैसे खड़े रहते हैं इतने टाइम, हमें क्या पता यही वाला का, इससे भी ज़्यादा काम हमने करना है। खड़े होने का नहीं है इतना वो।
ना बट टेस्ट मैचेस में अंपायरिंग तो काफ़ी बोरिंग होती होगी ना कि यार पूरे दिन बैठना है। अब राहुल द्रविड़ जैसा कोई बैट्समैन है, शोएब अख्तर आ रहा है डेढ़ सौ की स्पीड से वो टक कर दे रहा है, फिर बेचारा फ्रस्ट्रेट होकर बॉल लेके जा रहा है, आप पर भी कुछ नहीं आ रहा, पूरे दिन देखना है।
हाँ।
या पुजारा ने ढाई सौ गेंद पे तीस रन बना दिए।
नहीं, अगर आपको क्रिकेट अच्छी लगती है तो फिर मज़ा आता है आपको, फिर आप दूसरी चीज़ों में मस्त हो जाते हो ना, कहाँ पड़ी बॉल, कहाँ गई। और फिर जो आदमी जो काम करता है ना, वो सारा ध्यान तो अपने ही, उसको मैच से लेना देना नहीं होता ज़्यादा। umpire को बता दूँ, umpire को रहता है अपना काम ठीक निकले बस, ये ख़त्म हो मैं जाके होटल में सोऊं।
हम्म।
umpire को बिल्कुल आज बता दूं, कोई लेना देना नहीं, कौन हारा कौन जीता, इंटरेस्टिंग हो गया बोरिंग हो गया, उसकी तो अपनी लड़ाई चल रही होती है। इधर बॉलर आया, उधर ढप ढप बॉलर की पैरों की आवाज़ सुनी, पिचिंग हिटिंग मिसिंग, बस इधर ही ध्यान रहता है। और अपना छः बॉल गिनी दूसरे एंड पे।
और सैलरी टाइम से क्रेडिट हो जानी चाहिए।
हाँ, टाइम पे ख़त्म हो, जाके होटल पे एक्सटेंशन ना हो बिल्कुल भी। <laughs> वो जो आधा पौना घंटा बढ़ता है ना बाद में कई बारी, वो बड़ा कि ये कब ख़त्म होगा।
अच्छा, पोस्ट मैच जो होता है।
नहीं, कभी कभी एक्सटेंशन हो जाती है ना, ओवर रेट स्लो है, पता लगा और आधे घंटे खड़े हैं, बीच में इंटरप्शन आ गया, पता लगा पूरा एक घंटा और हो गया, फिर सुबह जल्दी भी उठना होता है, तो इसीलिए मेरे को तो डे नाइट बहुत अच्छे लगते हैं मैच।
हाँ। नहीं तो जैसे बैट्समैन होता है, अब किसी मैच में आउट हो चला गया, फ्रस्ट्रेट है, या बॉलर है गेंद नहीं पड़ी, उनकी गलती होती है तो उनको खूब गालियां पड़ती हैं।
हम्म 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 हम्म
umpire एक ऐसा शख्स है जिसको डायरेक्टली गालियां पड़ती भी है लेकिन वो बचा रहता है।
हम्म।
लोग कहते हैं यार umpire पर फाइन क्यों नहीं? आप लोगों ने पांच मिनट लेट किया, रोहित शर्मा पर लगा दिया, ऋषभ पर आईपीएल में एक मैच का बैन लगा दिया। अब लोग कहते हैं umpire ने चार फैसले गलत दिए, मैच पलट गया, लेकिन umpire पे कुछ नहीं हो रहा।
नहीं, umpire की भी umpire की भी तो बेचारे की रिपोर्ट होती है ना, उसके भी तो नंबर कटते हैं।
हम्म तो कैसे umpire क्या होता है, umpire की गलती पे क्या होता है,
ये किसने कह दिया आपको? umpire गलती पे आपके जितने आप डिसीजन देते हो उसमें आपके पॉइंट मिलते हैं ना, ये ठीक है ये गलत है, उसी हिसाब से रेफरी आपको पॉइंट देता है, वो आपकी रिपोर्ट जाती है आगे, है ना? कौन कह रहा है?
और उस हिसाब से आगे मैचेस में आपको मौके मिलते हैं।
हाँ, मतलब मोस्ट ऑफ द टाइम
बट मान लीजिए कोई ऐसा फैसला है कि आपने नॉट आउट दिया और उसने डीआरएस लिया, वहाँ से आउट हो गया।
हम्म।
तो आपका जैसे मैंने कई सारे प्लेयर से पूछा कि क्या छूटता है तो वो फिर कुछ देर स्क्रीन देखना पसंद नहीं करते हैं।
हाँ होता है।
उन्हें लगता है भाई कैमरा में से दूर कर लो। तो umpire का भी होता है कि यार कुछ देर नीचे देखेंगे अब।
होता है लेकिन साथ में मैं इसको ऐसे देखता हूँ कि जब प्लेयर ने लिया और मेरा ठीक निकला तो वही है ना परसेंटेज आपकी ठीक होनी चाहिए। ये ना हो कि हर बारी ऐसे ही चल रहा है ये कभी कभी होना चाहिए फिर ठीक रहता है।
हम्म।
लेकिन आपकी अगर परसेंटेज अंपायरिंग ठीक है यार आप अच्छी कॉल देते हो तो डी आर एस बैक भी तो कर रहा है आपको।
हम्म।
नहीं तो पहले क्या था प्लेयर ने एक्टिंग करी बड़े प्लेयर ने आप गए वो तो जो उसने कह दिया वही अब तो सीधा दिखता है टीवी पे तो डी आर एस का फ़ायदा भी तो है।
ट्रू ट्रू डीआरएस ने आपकी लाइफ इजी किया टफ नुकसान कर दिया?
हम्म, क्या पॉजिटिव साइड दो धारी तलवार है जी। जिसको काम आता है उसको तो मज़ा आ गया जिसको नहीं आता फिर वो इसमें लगा हुआ है बार बार दो धारी तलवार हर चीज़ के दोनों फ़ायदे हैं।
अब मतलब कई लोग कहते हैं कि अगर डीआरएस अनिल कुंबले या वसीम अकरम के ज़माने में होता तो और विकेट होते। कई कहते हैं शायद कम भी हो सकते थे,
कम भी हो सकते थे यू नेवर नो कुछ लोगों का बॉल जिनको आप लग रहा है कि सीधी जाती थी उनका कैरी भी तो अच्छा होता पता लगा ऊपर से निकल जाती आधे टाइम तो।
लेकिन तेंदुलकर के रन ज़्यादा होते।
हाँ कई बार वो बेचारे फंस गए हैं हाँ ये तो है।
उनका तो बकनर से रिश्ता अजीब था।
हाँ हाँ।
तो ये भी ये भी होता है कई बार खुन्नस आती है कि यार, क्योंकि एक बार हुआ, बट स्टीव बकनर और तेंदुलकर का बैक टू बैक हुआ है।
नहीं गलती हो जाती है ऐसे कुछ तो नहीं होता। हो जाता है कई बारी कई बारी तो ना हवा मैं डीडी से कभी कभी वो जब टेस्ट मैचेस में आते हैं तो मैं लिएजन होता था।
मुलाकात हुई कहीं बकनर साहब से आपकी?
लिएजन कहते हैं जो नए नए umpire नहीं तो चाय पानी पिलाने में रहते हैं।
हम्म।
तब मैं देखता था तो शांत थे काफ़ी और अलग स्टाइल था उनका काम करने का लेकिन काफ़ी फ़ेमस भी थे। बाद के शायद दो तीन साल और हमारी ना एक और बात है ना हम अपने प्लेयरों को देखते हैं बाकी बाकी भी तो मैच करते होंगे ना क्या पता वो अच्छे करते हो।
हम्म।
तो
अच्छा मान लीजिए किसी प्लेयर को आपने आउट दे दिया, अब डीआरएस नहीं था, डीआरएस दो ही दे रहे हो आप, खत्म हो गया, <laughs> अब आउट हो गया चला गया।
हम्म हाँ हाँ
अब हो तो आप खाना पीना सब साथ में खाते होगे, लिफ्ट पे मिलते होगे, होटल का कमरा एक साथ होगा, कभी किसी ने आके पकड़ा, हाँ कभी किसी ने पकड़ा कि अनिल भाई यार क्या तरीका यार भाई हर बार मेरे पे कर लेते हो यार तुम।
सब साथ ही होता है। हाँ ब्रेकफास्ट एरिया सेम ही होता ब्रेकफास्ट एरिया सेम होता है फ़्लाइट सेम होती है। नहीं वो ऐसे नहीं कहते थे कहते यार कभी कभी तो छोड़ दिया करो। पर आपके ना जनरली जब काम करते हो आपका परसेप्शन क्रिएट हो जाता है।
हम्म।
आपकी इमेज बन जाती है कि कौन सी कैटेगरी के umpire हो। तो लोग ऐसी बात नहीं कोई जेन्युइन मिस्टेक होती है तो ठीक है सर हमसे भी तो छूटता है।
हम्म।
तो इतना जितना आप समझ रहे हैं उतना ख़राब है नहीं अगर आपको आपकी इमेज ठीक है तो और इमेज काम करके बनती है अच्छी बुरी जो भी है।
ना हम।